Good morning mummies, welcome back to our channel. और कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। और आज दिन है सुबह का, बज रहा है सुबह साढ़े नौ और हम लोग का ब्रेकफास्ट हो चुका है। आज बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो है, मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी मेरा SUNDay MORNING ROUTINE। आज एक्चुअली है संडे, तो मैं अपना SUNDay MORNING ROUTINE मतलब आफ्टर ब्रेकफास्ट रूटीन शेयर करूंगी और उसके साथ मैं शेयर करूंगी आज मैं क्या बनाने वाली हूँ लंच में। लंच रूटीन भी ज़रूर शेयर करूंगी। बहुत अच्छा चीज़ आज मैं बनाने वाली हूँ। तो चलिए अभी फ़िलहाल तो चलते हैं किचन के तरफ। अभी मैं अपने लिए गर्मा गर्म चाय बनाऊंगी, थोड़ा एनर्जी बिल्डअप करूंगी और उसके बाद काम पे लग जाऊंगी। तो चलिए मेरा चाय रेडी हो गया, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ।
मैं यहाँ पे भिगो रही हूँ ग्रीन मूंग का दाल। ये एक्चुअली भीगने में एक से डेढ़ घंटा लगता है। उसके बाद इसको अगर मैं बनाऊँ तो बहुत ही सॉफ्ट बनता है ये दाल। तो बहुत ही अच्छा रेसिपी मैं शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए ये भीगता है तो मैं अपना अदर्स जो काम है कर रही हूँ। यहाँ पे मैं आज संडे है तो मैं हेयर पैक लगा रही हूँ। एक्चुअली ये मेरा होममेड हेयर पैक है और बहुत ही इफ़ेक्टिव पैक है, हमेशा मैं यही इस्तेमाल करती हूँ। तो मेरा पैक लग चुका है, तो तब जब तक पैक सूख रहा है तो मैं मशीन लगा देती हूँ, क्योंकि कल सैटरडे था, मैं कपड़े धोई नहीं, मतलब धो नहीं सकी, तो आज बड़ा इकट्ठा हो गया कपड़ा, बहुत ज़्यादा कपड़ा है, तो मैं यहाँ पे मशीन लगा रही हूँ। बाय the way मैं सर्फ एक्सेल यूज़ करती हूँ, मैं दो साल से यही यूज़ कर रही हूँ और ये बहुत ही अच्छा है। तो चलिए जब तक कपड़े धुल रहे हैं तब तक मैं अपना रूम क्लीन कर लेती हूँ। बाय the way मैं सब विदाउट मेड मैं अकेली हैंडल करती हूँ और मैं बैठ के पोछा नहीं लगा सकती हूँ, मेरा बैक का प्रॉब्लम है, मैं मेरा पेन स्टार्ट हो जाता है एक्चुअली। अगर मैं बैठ के पोछा लगाऊँ ना तो then and then मेरा आधे घंटे में पे बैक पेन स्टार्ट हो जाएगा। तो ये जो पोछा है मैंने बिग बाज़ार से लिया था, ये बहुत ही कन्वीनियंट है, तो मैं इसी से ही हमेश-, हमेशा पोछा लगाती हूँ। आप लोग मेरे ब्लॉग में देखे ही होंगे, मैं इसी से ही लगा लेती हूँ। तो मेरा पोछा लग चुका है। तो अब मैं क्या कर रही हूँ, मैं यहाँ पे मयंक का स्कूल का जो धुले हुए कपड़े थे वही मैं प्रेस करके रख रही हूँ, क्योंकि कल जन्माष्टमी है और आज संडे है, कल मंडे, कल जन्माष्टमी मयंक का छुट्टी है, लेकिन घर में बहुत सारा काम हो जाता है पूजा का दिन।
कल मैं ना ब्लॉगिंग कर पाऊँगी, ना मैं कल कुछ कर पाऊँगी, पूजा में बिज़ी हो जाऊँगी बस। तो मैं आज ही करके रख रही हूँ ताकि ट्यूसडे को जब मयंक का क्लास स्टार्ट हो तो कोई प्रॉब्लम ना हो। तो इसलिए आज टाइम था तो मैं यही करके रख रही हूँ और ये मेरा काम हो जाएगा, कपड़ा प्रेस हो जाएगा। उसके बाद मैं जाऊँगी अपना सर का पैक धोने और पैक धोने के बाद मैं डायरेक्टली आप लोगों से किचन में मिलती हूँ। मैं पहुँच गई हूँ यहाँ पे किचन में और किचन में पहुँचते ही मैं संग संग दाल जो है मैं बॉइलिंग पे चढ़ा रही हूँ। सबसे पहले मैं इसको बॉईल करूँगी, तीन से चार सीटी लगाऊँगी, बस ये दाल गल जाएगा, मतलब बॉइल्ड हो जाएगा। तो जब तक यहाँ बॉयल हो रहा है मेरा दाल, तब तक मैं दूसरे काम की तैयारी कर लेती हूँ। यहाँ पे मैंने ऑनियंस को छील के रखी थी और एक टमाटर ले लिया। तो ऑनियन पहले मैं मोटा मोटा काट लूँगी इसको, क्योंकि आखिर में इसको मिक्सी में मुझे ब्लेंड करना ही है, तो मोटा मोटा चॉप रफली मैं चॉप कर लूँगी और टमाटर को भी मैं रफली चॉप कर लूँगी। अच्छा, बाय the way टमाटर का जो ये ऊपर वाला हिस्सा है ना, ये हमेशा निकाल दीजिएगा, मैं तो निकाल देती हूँ। तो निकालने के बाद मैं उसको रफली चॉप कर लूँगी, बस और कुछ करना नहीं है इसको, बस मसाले की तैयारी करना है। और छौंक लगाने के लिए मैं क्या करूँगी कि सूखे में सूखे हुए लाल मिर्च के संग ये थोड़ा सा जीरा ले लूँगी। अब चलिए मसाले का तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आप चाहे तो तीखा वाला जो लाल मिर्च है वो भी यूज़ कर सकते हैं। और ये है प्लेन जीरा पाउडर और उसके साथ प्लेन धनिया पाउडर एक चम्मच, बाय the way एक चम्मच। और ये है जो दाल बनाऊंगी ना उसके लिए तड़का मसाला मैं यूज़ कर रही हूँ। और ये है थोड़ा गरम मसाला पाउडर। बस यही मुझे मसाला तैयारी करना था। और यहाँ पे मैं कढ़ाई बैठा चुकी थी, ऑयल मेरा गरम हो गया था और उसमें जीरा और सूखे मिर्चे का छौंक लगाने के बाद मैं डायरेक्टली ऑनियन में यहाँ पे ऐड कर चुकी हूँ। ऑनियन को ज़्यादा पकाना नहीं है, जस्ट थोड़ा सा स्टर फ्राई देना है और ट्रांसलूसेंट हो जाए, that's it. देखिए ट्रांसलूसेंट हो गया है। अब मैं इसमें मिला दूंगी टमाटर। बस टमाटर को भी ज़्यादा हमको पकाना नहीं है, थोड़ा सा फ्राई हो जाए टमाटर उतना ही काफ़ी है। तो टमाटर गलाने के लिए मैं यहाँ पे नमक दे रही, नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो नमक डालने से क्या होता है ना, टमाटर थोड़ा जल्दी गल जाता है। तो अब मैं पूरे जो मसाले मेरा था वो मैं इसमें डाल दूँगी और मसालों को ऐसे सूखे में मैं नहीं पकाऊंगी, थोड़ा सा सूखे में स्टर फ्राई देने के बाद मैं इसको थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के मसाला पकाऊंगी ताकि मसाला मेरा पक जाए अच्छे से। तो देखिए यहाँ पे मेरा मसाला ऑलमोस्ट पक गया है, पूरा नहीं पका है, लेकिन टमाटर भी थोड़ा बहुत गल गया है। अब मैं गैस ऑफ करके मिक्सर जार में इसको डाल चुकी हूँ। इसको अब मैं ठंडा करने के लिए रख दूंगी, ठंडा हो जाएगा फिर मैं इसको पीसूंगी। मैं गरम गरम इसको नहीं पीसूंगी। तो जब तक मसाला ठंडा हो रहा है मैं यहाँ पे अंडों का तैयारी कर लेती हूँ। क्यों अंडे का तैयारी कर रही हूँ? क्योंकि ये दाल अंडा अंडे वाली दाल बनेगा। एक्चुअली एग्स वाली जो तड़के का दाल होता है ना, कोलकाता स्पेशल, मैं आज वही चीज़ बना रही हूँ। तो मैं यहाँ पे तीन अंडे का इस्तेमाल की हूँ, आप चाहे तो ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक पैन में मैं बटर ले रही हूँ। बटर को हमको पूरा गलाना नहीं है, बटर थोड़ा सा मेल्ट होने लगेगा ना, देखिए, तो इसमें मैं चॉप्ड ऑनियन डाल दूंगी डायरेक्टली। तो ऑनियन के साथ बटर जब मिलता है ना, उसका जो एक एरोमा, इस उसका जो एक खुशबू आता है ना, वो ना एक्चुअली दिल से कनेक्ट करता है, बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए ऑनियन इसके साथ थोड़ा बहुत मैं फ्राई कर लूँगी, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। फ्राई करते हुए मैं यहाँ पे जो अंडे रखी थी ना फेंट के, उसको मैं इसमें डालने वाली हूँ। तो चलिए अंडा मेरा डल चुका है यहाँ पे। अब अंडों को मैं क्या करूँगी, ऑमलेट नहीं बनाऊंगी, इसको भुजिया बना लूंगी पूरा एक साथ। हाँ, बट मेक श्योर अंडा पूरा अंदर तक पका हुआ होना चाहिए, नहीं तो अंडे का एक स्मेल हो जाता है। तो अंडे अच्छे से आप पकाइए, मेक श्योर कीजिए पक चुका है। तो यहाँ पे मसाला मेरा ठंडा हो चुका था, तो मसाले में यहाँ पे पीस ली थी। तो
मेरा कढ़ाई यहाँ पे गरम हो चुका है, ऑयल भी। तो ये जो मसाला है मैं डायरेक्टली कढ़ाई में डाल दे रही हूँ और थोड़ा सा पानी यहाँ पे ले ली हूँ मैं मिक्सर जार में, क्योंकि मसाला जो है अंदर पूरा चिपक गया था, तो उसको मैं इसमें डाल के इसको मैं स्टर फ्राई दे रही हूँ। मसाला को यहाँ पे मुझे अच्छे से पकाना है, इसलिए मैं स्टर फ्राई दे रही थी। अब मसाला में यहाँ पे इस स्टेज में मैं मिलाऊंगी जिंजर गार्लिक पेस्ट। ये बहुत ज़रूरी स्टेप है, नहीं तो मसालों का एक स्मेल आ जाता है। अब मैं क्या करूँगी, इसको ढक के लो फ्लेम में मसाला को पकाऊंगी जब तक इसका ऑयल रिलीज नहीं हो जाए। तो जब तक मसाला मेरा पक रहा है तो यहाँ पे मैं रोटी का तैयारी कर लेती हूँ, क्योंकि मैं आज तड़के के साथ, मतलब ग्रीन मूंग के साथ रोटी बनाने वाली हूँ।
चलिए आटा यहाँ मेरा तैयार हो गया है और यहाँ मेरा मसाले भी पक चुका है। देखिए पूरा ऑयल रिलीज हो चुका है। अंदर से थोड़ा थोड़ा मतलब नीचे में चिपका है, इसे डरने का ज़रूरत नहीं है। मसाला मेरा पूरी तरह से पक गया है। तो मैं अब क्या करूँगी कि गैस को मैं ऑफ कर दूँगी और ऑफ करने के बाद मैं चलूँगी कुकर के तरफ। कुकर में भी सीटी अपने आप प्रेशर लूज हो चुका है। तो देखिए मेरा दाल कितना अच्छा से पक चुका है, एकदम अच्छा से ये वाला दाल मेरा पक चुका है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, पूरा गल गया है दाल। अब मैं क्या करूँगी कि ये दाल में ये मसाले में मिक्स्ड कर दूँगी। बाय the way, ये जब आप मिक्स कर रहे हो मसाले में दाल, तो इस स्टेज में आके आप गैस को ऑन कीजिए। पूरा दाल मसाले में जाने के बाद जब आप ये स्टर फ्राई दे रहे हो ना, तब गैस को ऑन कीजिए। देखिए मुझे थोड़ा सा थिक लग रहा था कंसिस्टेंसी, तो मैं पानी डाल के एडजस्ट कर रही हूँ। आप लोग चाहे तो उतना थिक भी खा सकते हो, पानी नहीं डाल सकते हो, और चाहे तो अपना हिसाब से कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हो। बाय the way, इस समय पे मैं फ्लेम को लो कर दूंगी और इसको ढक दूंगी, लेकिन नहीं, मैं नमक डालना थोड़ा भूल गई थी, मुझे लग रहा है नमक थोड़ा सा कम होगा, तो थोड़ा सा नमक मैं हल्का सा इसमें मिला दूंगी अपना टेस्ट का अकॉर्डिंग। नमक मिलाने के बाद इसको थोड़ा सा चलाना पड़ेगा, क्योंकि नमक तो मिक्स्ड भी करना पड़ेगा ना मम्मी। बाय the way, नमक मिक्स्ड करने के बाद लो फ्लेम में आप लोग इसको ढक के एक उबाल आने तक पकाइए, बस और कुछ नहीं। देखिए इसमें उबाल आ चुका है। अब मैं ये जो अंडे थे मेरा भु-, भुजिया अंडा का, इसमें मैं मिला दूंगी। मेरा दाल पक चुका है और कुछ मुझे नहीं करना है, बस ये मैं मिला दूंगी, मेरा हो गया रेडी। बस अंडे मिलाने के बाद मैं इसको एक स्टार दे दूंगी, मिक्स दे दूंगी, give it to a good mixed and एकदम मेरा ढाबा स्टाइल ग्रीन मूंग एक्चुअली तड़के का दाल रेडी हो गया। आप चाहे तो इसमें कोरिएंडर लीव्स डाल सकते हैं, मैं यहाँ पे हरी मिर्च डाल रही हूँ, कोरिएंडर लीव्स नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मेरे पास अवेलेबल नहीं है इसीलिए। तो चलिए इसको अब सर्विंग बोल में निकाल लेती हूँ मैं। मेरा हो गया, गैस ऑफ कर दी हूँ और देखिए कितना यम्मी लग रहा है देखने में।
अच्छा लग रहा है ना? तो आप लोग भी बनाइए। चलिए, मुझे तो भूख लग रहा है जी, मैं लंच सर्व कर लेती हूँ जल्दी से। तो मैं यहाँ पे सर्व कर रही हूँ ग्रीन मूंग, एक्चुअली अंडे वाली तड़का के दाल, और उसके साथ मैं पेयर कर रही हूँ रोटी। और उसके साथ मैं मोटे मोटे जो ढाबा में ऑनियन काट के देता है ना, ये मुझे और शेखर जी को बहुत पसंद है। वैसा ऑनियन और उसके साथ मैं सर्व करूँगी हरी मिर्च, जो तीखी वाली हरी मिर्च होता है ना, ये वाली, ये हरी मिर्च। और इसके साथ ही मैं सर्व करने वाली हूँ प्लेन दही। इसके ऊपर में कोई रायता नहीं, कुछ नहीं, ये प्लेन दही है। इसके ऊपर में जस्ट पिंक सॉल्ट डाल दूंगी, बस हो गया मेरा लंच थाली। अगर आप लोगों को मेरा लंच, ये थाली, संडे लंच थाली पसंद आए तो एक LIKE कर दीजिएगा, SHARE कर दीजिएगा। और अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हो तो do SUBSCRIBE My VLOG। और हाँ, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को और मुझे कमेंट करके बताने मत भूलिएगा। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching.